आराध्य अरिहंत प्रभु के चरणों में अनंत अनंत आस्था के साथ वंदन। शासनपति श्रमण bhagwan mahaveer स्वामी के चरणों में अनंत अनंत आस्था के साथ वंदन। जिन शासन देव, जिन शासन माता को नमन। atmagyani सदगुरुदेव युग प्रधान आचार्य भगवान के चरणों में अनंत अनंत आस्था के साथ वंदन। आत्मप्रिय शमित मुनि जी, शाश्वत मुनि जी, आत्मार्थी साधक साधिकाओं, तत्वार्थ सूत्र के अंतर्गत पंचम अध्याय अजीव प्रकरण में पुद्गल का विषय चल रहा है। पुद्गल के गुण धर्म को हम जाने थे। स्पर्श रस गंध वर्णवंतः पुद्गला, जिसमें स्पर्श है, वर्ण है, गंध है और रस है, वो पुद्गल है। ये पुद्गल के ऐसे असाधारण गुण हैं जो अन्य किसी द्रव्य में नहीं पाए जाते। जहां ये गुण धर्म नजर आए तो वहां समझ लेना ये पुद्गल है। और जहां हम पुद्गल से जुड़ गए, पुद्गल से राग कर लिया, पुद्गल से द्वेष कर लिया, तो समझ लेना यहाँ मैं निश्चय धर्म से व्यवहार में चला गया और यहाँ पर मैंने विभाव में जाकर के राग और द्वेष को बंधन कर लिया। निश्चय और व्यवहार धर्म में क्या अंतर है? बोलो। निश्चय धर्म क्या है और व्यवहार धर्म क्या है? बार बार ये शब्द आता है।
व्यवहार धर्म पर्याय की अपेक्षा से है और निश्चय धर्म अपने स्वभाव की आत्मा।
व्यवहार पर्याय की अपेक्षा से है और निश्चय स्वभाव आत्मा की अपेक्षा से है। और बोलो, व्यवहार और निश्चय बार बार आता है। जहाँ व्यवहार में अटक जाओगे वहाँ बंधन हो जाएंगे, जहाँ निश्चय में जाओगे वहाँ <coughs> कर्म निर्जरा होगी। <coughs> जब जब हम निश्चय से जुड़े रहेंगे उस समय कर्म निर्जरा है। जहाँ हमने व्यवहार में अटक गए, व्यवहार को <coughs> महत्व दिया, वहां पर बंधन होगा। आत्मा का स्वभाव निश्चय है और पुद्गल और पुद्गल से जुड़ा हुआ सारा संसार व्यवहार है। पर्याय किसकी है? पुद्गल की है। जीव वर्तमान में इस पर्याय में, मनुष्य पर्याय में है। मनुष्य पर्याय में मन है, वचन है, काया है। और मन में जो जितने भी विचार हैं वो किससे जुड़े हुए हैं?
पुद्गलों से जुड़े हुए। विचार स्वयं अपने आप में एक पुद्गल है, है ना। आगे आएगा पुद्गल के और भी गुणों में। तो जहां हम जीव को छोड़ करके पर को महत्व दे दिए और पर में हमारी मन वचन काया है, ज़्यादा काम हमको किससे पड़ता है? मन वचन काया से। काया और वाणी से भी ज़्यादा कार्य मन का है। और मन को जब तक हम इग्नोर नहीं करते, मन को जब तक हम महत्व नहीं देते, मन को जब तक हम गौण नहीं करते, मन के पीछे जब हम लगे रहते हैं, उस समय में हमारा बंधन चल रहे हैं। जिस समय हम जीव के पीछे लगे हुए हैं, जीव का चिंतन है, जीव में स्थित है, जीव में स्थिरता है, जीव जीव का ध्यान कर रहा है, तो उस समय हमारी निर्जरा चल रही है। अब यहाँ पर भगवान कहते हैं क्रिया क्या है, इसका महत्व का नहीं है। क्रियाएं आप चाहे जो करो, लेकिन आप उसमें देखो जीव कहाँ है, मन के पीछे है या जीव जीव में है। दो ही जगह भटकते हैं हम। मन के पीछे होते हैं मतलब हम व्यवहार में चले गए, पर्याय में चले गए, परचिंतन में चले गए, भूत भविष्य में चले गए। मन कहाँ जाता है? तो भूत में जाता है या मन वर्तमान में आए यानी उसकी डेथ हो गई। घड़ी अगर रुक जाए पेंडुलम, या तो पेंडुलम इधर जाता है या पेंडुलम इधर जाता है। पुराने समय में घड़ी ऐसी होती है ना, हिलने वाली, इधर जा रहा है इधर जा रहा है, तब तक तो घड़ी चल रही है, और अगर बीच में खड़ा रह गया तो घड़ी बंद हो गई। ऐसे ही मन भूत में जाए भविष्य में जाए तब तो चल रहा है, और मन वर्तमान में आके रुक जाए मतलब मन रुक गया, फिर कौन आ गया वहां पे? मन रुक गया तो कौन है वहां पे? जीव है, निश्चय में आ गए। इसलिए मन को शून्य में लाने के लिए बार बार जोर दे रहे हैं। क्षयिक संकित है क्या? मन को एक घड़ी तक शून्य में ले आओ, यानी एक घड़ी तक मन जीरो स्थिति में रहे, न भूत में जाए न भविष्य में जाए, न पर का चिंतन करे, कुछ न करे, कुछ नहीं करना ही धर्म है। यानी जीव अपने स्वभाव में है और मन वचन काया से कुछ कर नहीं रहा है, यानी जीव ने अपनी शक्ति मन वचन काया को दी नहीं, तो मन वचन काया शक्ति की पावर क्या है? आपके देह में से जब जीव निकल जाता है तो आपके मन वचन काया का कोई पावर है क्या? ऐसे जीते जी मन का पावर कैसे निकालना, ये ध्यान है। सरल भाषण, जीते जी शुक्ल ध्यान में रहना, यानी मन का पावर अपने हाथ में ले लिया, यानी हम मन को एक समय के लिए भी पावर नहीं देंगे, क्योंकि सारा पावर का स्टेशन हमारे पास है। हम वहां से कनेक्शन उसको देंगे तो उधर जाएगा, नहीं तो नहीं जा सकता। मालिक हम हैं, न कि मन हमारा मालिक है। मन को हमने अपॉइंट किया है, मन को हमने कीमत चुका के लिया है, मन ने हम मन को हमने अपनी सेवा के लिए रखा है। लेकिन अज्ञान अवस्था में, मिथ्यात्व अवस्था में हमने जीव को गौण कर दिया और मन को महत्व दे दिया, और मन में इतना कुछ भर के रख लिया कि वो एक समय के लिए भी खाली नहीं बैठना चाहता। इतना उसके अंदर चंचलता भरी पड़ी है। कभी भूत में विचार लाता है, कभी भविष्य में जाता है, कभी पुद्गल का चिंतन करता है, कभी आत्मा में तो रहने ही नहीं देता, क्योंकि हमने उसको स्वच्छंदता का आदेश दे दिया। जैसे ललित गोष्ठी के लिए आता है ना कि अर्जुन माली के समय में कि राजा का आशीर्वाद प्राप्त था, स्वच्छंद थे, जो मर्जी करो, कोई तुमको रोकने टोकने वाला नहीं। वैसे हमने इस मन को स्वच्छंद छोड़ रखा। कब से? इस जीवन में देख लो, जब से हम माँ के गर्भ में आके बाहर आए तब से स्वच्छंद हो गए। जो मांगा वो माँ को पूरा करना पड़ा, जो चाहा वो खिलौना लेके छोड़ा, जो मन में हमारे आया वो हमने रो के धो के किसी तरीके से पूरा करवा के देखा। देखा ना आपने छोटा बच्चा कैसे करता है? आप उसको बच्चा समझते हो, लेकिन बच्चा नहीं, वो जीव वही है, पर जीव की सारी शक्ति मन के पीछे लगी हुई है, और मन जो चाह रहा है वो बच्चा का जीव उस मन से करवा के ले रहा है। और वही आदत, वही वृत्ति, पहले खिलौने के लिए रोते थे, अब किसके लिए रोते हो? पहले खिलौना अगर किसी ने छीन लिया तो रोते थे, खाने को नहीं मिला तो रोते थे, पीने को नहीं मिला तो रोते थे, अपने आवश्यक कार्य नहीं हुए तो रोते थे। अब किसके लिए रो रहे? सारी जिंदगी रो ही रहे ना। अब मन के पीछे लग के रो रहे हैं, मन की इच्छाओं के लिए रो रहे हैं, मन की कामनाओं की पूर्ति के लिए ले रहे हैं। मन कहता है इधर चलो तो उधर जा रहे हैं, मन कहता है इधर चलो तो इधर जा रहा है, मन भूत में ले जा रहा है, मन भविष्य में ले जा रहा है, हमारे हाथ में ही नहीं है। अब उसको इतना स्वच्छंद बना दिया कि वो हमारा मालिक हो गया और जिधर चाहिए हमको उधर नचा रहा है। और चार गति चौरासी लाख जीवनी में भ्रमण का कारण कौन है? हमारा ही स्वच्छंद मन। काया से तुमने बहुत थोड़ी क्रिया की, 24 घंटे में आप काया से क्रिया की एक लिमिट है, वाणी से बोलने की भी एक लिमिट है। एक लिमिट के बाद आपको सब चुप कर देते हैं, आप खुद चुप हो जाते हो। लेकिन मन क्रियाशील है, और ये क्रियाशील मन के पीछे कौन लगा हुआ है? शक्ति कहाँ से आ रही? पावर स्टेशन कौन है? जीव है। मन पुद्गलों का पिंड है, मन जीव का नहीं है। मन जीव का नहीं है। मन ने एक मैनेजर किराए पे रखा, पुण्य दे करके, पुण्य की कर्म की कीमत चुकाई तो आपको मन मिला, लेकिन यूज करना नहीं आया, उसका रिमोट अपने हाथ में नहीं रहा, लगाम छोड़ दी, घोड़े की लगाम छोड़ दो और फिर घोड़े की सवारी करो।
है ना। पुराने समय में सवारी सारी किसकी होती थी? और जो पुराने लोग घोड़े के ऊपर सवारियां करते थे और जो जिनको घोड़ा चलाना नहीं आता था और घोड़े आगे पीछे हो जाते थे कि बराबर एक घोड़े पे दो तो बैठ नहीं सकते, है ना। और किसी समय में घोड़े ने वहां से वशीभूत नहीं हुआ, किसी तरह से ऊपर बैठने वाला नीचे लटक गया और न तो गिरता है न न ऊपर न नीचे, और ऐसे रगड़ खाता खाता जा रहा है। और ऐसे समय में उसको कितनी मार लगती है। ऐसे हमारे को कितनी रगड़ लगाई इस मन ने। उस एक रगड़ के लिए हम कितनी करुणा करते हैं कि बेचारी एक लेडीज घोड़े पर बैठी थी और गिर गई, पाँव तो उसके उसकी घोड़े के उसके अंदर रह गया और सिर नीचे आ गया और एक दो किलोमीटर तो रगड़ रहा है, आगे वाला भी नहीं है, पीछे वाला भी अब पीछे रह गया, आगे वाला भी नहीं, और रास्ते पहाड़ों के हैं, कोई संभालने वाला नहीं है, घोड़ा रुकता नहीं है, आगे भी नहीं पहुंच रहा है, पीछे भी नहीं जा रहा, घोड़ा अपनी चाल से चल रहा है और उसकी दशा क्या हो रही है। ऐसे हमारा मन रूपी घोड़ा 24 घंटे अपनी चाल से चल रहा है और पीछे पावर कौन दे रहा है? अगर लगाम जीव के पास है फिर तो एक मिनट में वो उसको गौण कर दे, तुरंत उपयोग लगा दे, मैं जीव आत्मा हूँ, मैं मन नहीं हूँ, पर है पराया, इसके पीछे मैं नहीं जाऊंगा, मैं वापस स्वभाव में आ जाऊंगा। अभी मैं यही स्वाध्याय कर रहा था अरिहंत वाणी में कि मन को गौण कैसे करें। प्रश्न आता है ना, मन तो लगता नहीं, मन तो विचारों में बहता है मन। तो जैसे ही आपको लगे कि मन ने कुछ डिमांड करी है, मन के पीछे मैं जा रहा हूं, उसी समय उपयोग लगाओ। उपयोग क्या है? जो आलंबन है, मैं जीव आत्मा हूं, श्वास है, SOHAM है, किसी तरीके से आलम लगा लगा करके आप जीव जीव में निश्चय में आ जाओ। फिर एक मिनट आधा मिनट में फिर उछाल मारेगा, फिर आ जाओ। ये युद्ध युद्ध चलेगा जीव और मन के बीच में। और आखिर जीताना किसको है? अगर आप मन को महत्व नहीं दोगे, जीव को महत्व दोगे, तो थोड़ी देर की जंग में जीव जीत जाएगा। और जीव जीत करके जितनी देर जीव जीव में रहेगा उतनी देर उसके कर्म क्षय हो रहे कि बंद हो रहे। उस समय आप आनंद में हो कि टेंशन में हो? भले जंग चल रही है, देखो भयंकर युद्ध चल रहा हो और आपकी जीत हो रही हो तो आपको खुशी होती है कि दुख होता है? भयंकर युद्ध चल रहा है दो देशों के बीच में, नरसंहार चल रहा है, लेकिन राजा को पता है कि हमारी जीत हो रही है, सेनापति को पता है कि हमारी जीत हो रही है, तो अंदर में एक उल्लास और उत्साह के साथ लड़ता है। और जब राजा को पता चल जाता है कि हमारी हार हो रही है, है ना, तो जो कुछ थोड़े बहुत बचे हुए हैं उनका भी उत्साह क्या हो जाता है?
ठंडा।
ठंडा हो जाता है। तो हमको उत्साह ठंडा नहीं करना है। ये जंग है सम्यक्त और मिथ्यात्व की, ये जंग है कर्म और धर्म की। किसकी जंग है? अब कर्म को विजयी बनाना है कि धर्म को विजयी बनाना है? कर्म पावरफुल है कि धर्म पावरफुल है? सारी जिंदगी तो ये बोलते क्या करें, मेरे कर्मों में ऐसा ही लिखा है।
यही बोलते हैं, सुनते ना, जो भाग्यवादी हैं वो कर्म के पीछे लगे हुए हैं, जो भाग्यवादी है वो कर्म के पीछे लगे हैं, और जो पुरुषार्थवादी है वो धर्म के पीछे लगे हुए हैं। पुरुषार्थ का मतलब परिस्थितियां बदलना नहीं है। पुरुषार्थ का मतलब है कैसी भी परिस्थितियों में जीव को जीव में स्थित रखूंगा, मन के पीछे नहीं लगूंगा, बुद्धि के पीछे नहीं लगूंगा, इंद्रियों के पीछे नहीं लगूंगा, परिस्थितियों के पीछे नहीं लगूंगा, हर समय में अपने स्वभाव में रह करके स्वस्थिति का शून्य का धारा बढ़ाऊंगा। ये है पुरुषार्थ। अज्ञान दशा में हम पुरुषार्थ किसे समझते थे कि मैं कर्म को बदल के रखूंगा। कर्म को हम बदल नहीं सकते, क्योंकि जो बीज डाला है, आम का डाला है तो आम ही आएगा, नींबू का डाला है तो नींबू ही आएगा, मिर्च का डाला तो मिर्च ही आएगा। वहाँ कोई अरिहंत परमात्मा आ जाए तो मिर्च को नींबू नहीं बना सकते, नींबू को आम नहीं बना सकते। लेकिन वो जब फल जैसा भी आए उस समय स्वभाव में रहना कि विभाव में रहना, ये किसके हाथ में है? ये धर्म के हाथ में है। और धर्म जीव का स्वभाव है। और कर्मवादी कहेगा अरे ये कहाँ से आ गया, ये ऐसा क्यों आ गया, ऐसा क्यों हो गया? अभी तुमने बीज डाला है तो अब वो, और भोगने समय आप दृष्टा रहे तो वो आपको प्रभावित नहीं करेगा। और भोगते समय आप कर्ता भोक्ता बने, क्रिया प्रतिक्रिया की, आत्मोद्यान किया तो कर्म तो आया, लेकिन साथ में नया बंधन बांध। अक्सर ये बहुत सूक्ष्म विषय है कर्म और धर्म का, पुरुषार्थ और भाग्य का। कर्म हमने बीज में डाले, उसी का भाग्य बना, उसको आप चेंज नहीं कर सकते। लेकिन स्वभाव में रहोगे तो वो सारे कर्म क्षय हो जाएंगे, विभाव में रहोगे तो और नए कर्म बांध लोगे। बस यही पुरुषार्थ है। पुरुषार्थवाद जो है एक नियति है। देखो, कोई भी कार्य होने के लिए पांच चीज चाहिए। काल, काल पकता है तो कार्य होता है। स्वभाव, उस घटना का स्वभाव भी होना चाहिए। कर्म, नियति और पुरुषार्थ। काल का संयोग आता है तो सारे संयोग बन जाते हैं। जब तक काल परिपक्व नहीं होता बात नहीं बनती है ना। माली सिंचे सोगड़ा ऋतु आए फल आए। आज आज पौधा लगाया और आप कहते हैं आज ही मैं सोगड़ा कर दूं और मेरे को आम मिलना चाहिए शाम तक, तो नहीं मिल सकता। लेकिन रोज एक एक गड़ा डालते जाते हो, सौ दिन के बाद आम आना है तो आना ही है, उसको कोई रोक है ना। ऐसे ही जो कर्म का बीज आपने जिस संस्कार में, जिस धारा में, जिस स्थिति में डाल दिया वो तो डाल दिया, लेकिन अब आप नया कर्म बांधे कि नहीं बांधे इसके लिए आप स्वतंत्र हो। और जब वो कर्म उदय में आएगा उस समय आप विभाव में ना जाओ, स्वभाव में रहो, ये है पुरुषार्थ। ये पांचों चीजें जुड़ी हुई है। एकांत अगर नियति को मानता है तो मिथ्यात्व, एकांत पुरुषार्थ को मानता है तब भी मिथ्यात्व, एकांत कर्म को मानता है तब भी मिथ्यात्व। पांचों समवाय को मानना पड़ेगा तब जाके कोई कार्य। अगर आपको मोक्ष जाना है तो पांचों चाहिए। क्या चाहिए?
काल आपका चतुर्थ आर्य का काल समय होना चाहिए जहां आप मोक्ष जाने की क्षमता रखते हो। काल, स्वभाव, आप जीव हो और आपका स्वभाव है मुक्त जाने का क्षमता है तो। अब अभी जीव है जिसका स्वभाव मुक्त होने का ही नहीं है, वो कितना ही कुछ करे उसका नहीं होगा। तो काल हो गया, स्वभाव हो गया। अब नियति, उस जीव का नियत समय और नियत सारी बात है तो ही वो मोक्ष जाएगा। अगर उसकी नियति नहीं है तो वहाँ नहीं होगा। जैसे एक भाई ने मेरे को प्रश्न किया रामा विहार में आज से बारह साल पहले, दो हज़ार बारह की chaturmash में साधना काल में बैठे हुए थे, तो एक वास्तुशास्त्री आया, उसने मुझे काउंटर क्वेश्चन किया। हम बात चर्चा चल रही थी, बोले ये शमशान शमशान क्यों बना, बोलो यहाँ पे बिल्डिंग क्यों नहीं बनी, शमशान शमशान क्यों बना, यहाँ पे बिल्डिंग क्यों नहीं बनी, बोलो आप बोलो, आपका चिंतन क्या है?
नीति है।
उस क्षेत्र की नियति ऐसी है कि वहां पर शमशान ही बनना है, चाहे आप कितनी प्लानिंग कर लो वहां पे नहीं बनेगा तो नहीं बनेगा। ऐसे हर एक की नियति है। तो कुछ बातें नियति के हिसाब से आपको स्वीकार करनी पड़ती है। काल, स्वभाव, नियति और फिर कर्म। वैसा हमारा कर्म भी हो, जो हमने संकल्प लिया है वैसा हमको कर्म करना पड़ेगा। और फिर क्या है, पुरुषार्थ, जीव का जीव में स्थित रहने का पुरुषार्थ। अब पांचों में कोई कमी होगी तो कार्य होगा क्या बताओ? पांचों चीजों की पूर्ति होगी तो वहां पे मोक्ष का ठप्पा लग जाएगा। और हम क्या करते, इस कारण हुआ। अब पांचों में से कोई कमी होती तो होती क्या? काल भी पकना चाहिए, स्वभाव भी होना चाहिए, नियति भी होनी चाहिए, कर्म भी वैसे होना चाहिए और पुरुषार्थ भी। हमारे हाथ में सिर्फ पुरुषार्थ है। क्या है? इसलिए हम कहते हैं कि तुम पुरुषार्थ करो, क्योंकि हमारे पास इतना ज्ञान नहीं है, हमारे पास इतना ज्ञान नहीं है कि काल पक्का कि नहीं पक्का हम देख पाए, नियति है कि नहीं है हमको नहीं मालूम है, है ना। इसका स्वभाव ये भवी है कि अभवी है हमको नहीं मालूम है। काल, स्वभाव, नियति, कर्म भी हमको दिखते नहीं, केवलियों को दिखते हैं। के साथ आगे बढ़ो। चलिए हम सूत्र में आगे बढ़ते हैं।
ये भवि भवी भवी तो बनेगा नहीं बनेगा कभी
भवी तो निश्चित मोक्ष जाएगा, अभवी नहीं जाएगा,
हाँ। कभी नहीं बनेगा।
उसकी नियति ही नहीं है कि वो मोक्ष जाए,
इनका इसकी गति नहीं घूमते रहे।
घूमता ही रहेगा। तभी तो संसार कभी खाली नहीं होगा, भविष्य भी खाली नहीं होगा, इतने जीव है, भविष्य भी संसार कभी खाली नहीं होगा और अभवी कभी मोक्ष जाएगा ही नहीं। इसका दृष्टांत मैंने पहले भी एक बार दिया था। एक बार मैंने आ, मुझे किसी ने प्रश्न पूछा या मैंने प्रश्न पूछा, हम्म हाँ, तो उसमें बताया कि एक दृष्टांत देख के समझाया समझने के लिए।
नास्तिक है नास्तिक
अभवी में भी अष्टगुण वही है, लेकिन उसको संयोग और इसके भाव ही ऐसे नहीं बनेंगे।
जैसे उदाहरण के लिए एक बड़ा अथाह समुद्र है, प्रशांत महासागर जैसा, और बीच में एक लकड़ी पड़ी हुई है। अब लकड़ी में क्षमता जलने की है कि नहीं है, लेकिन वो इधर से उधर ठल्ले खा रही है, कभी किनारे पे लगती ही नहीं, तो लकड़ी जलेगी क्या, है ना। ऐसे हम अनादिकाल के अनंत जीवों के साथ संसार में चार गति चौरासी लाख जीवनी में ठल्ले खा रहे हैं, कभी किनारे आने के भाव ही नहीं बनेंगे, कभी ऐसे भाव ही नहीं बने कि मैं मुक्त हो जाऊं। भले तीर्थंकर के समोसण में भी चले जाएं, लेकिन मुझे अपने स्वभाव में रहने के भाव ही नहीं बनेंगे, अंदर से ही भाव नहीं आएंगे। आप देखते नहीं कि यहाँ पे भगवान के सानिध्य में कितने प्रकार के लोग आते हैं, भगवान सबको पकड़ पकड़ के बोलते हैं, लेकिन भाव किसके बनते हैं? जो भविजीव होता है, जिसकी तैयारी होती है, वो तो इनके विषय को पॉइंट बना करके आगे बढ़ जाता है। और दूसरा, हाँ महाराज कोशिश करूँगा, बहुत अच्छा, आपकी बात बहुत सुंदर है, इतनी बढ़िया है, ऐसा ऊपर से बरसात खूब हो रही है पर पत्थर बह करके पानी ऊपर से बह के निकल जाता है। पहाड़ के ऊपर जाओ, हिमालय के ऊपर पानी कितना टिकता है, कितनी बरसात होती है, कितना बर्फ पिघलता है, लेकिन पानी वहां पे कोई टिकता है क्या? पानी सब कहाँ आता है? ऐसे ही कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनके ऊपर खूब वर्षा होती है, लेकिन वो बिल्कुल भीगते ही नहीं, अंदर से बिल्कुल वाटरप्रूफ बने हुए हैं। ऊपर से वाणी आती है, दूसरों को सुनाएंगे, बहुत बढ़िया, आप ऐसे हो, आप ऐसे हो, आपके जैसा वहां जाओ, ये करो, खूब उनकी प्रेरणा से लोग मोक्ष चले जाएंगे, लेकिन वो खुद नहीं कर पाता। ऐसे ऐसे जीवों को अभवी जीव कहा, ऐसे जीवों को। और भवी जीव भले आज काल नहीं पका है, अनंत काल के बाद भी जाएगा, लेकिन कोई न कोई ऐसा संयोग बनेगा, उसकी रुचि भी होगी, उसके भाव भी होगा, उसके अंदर में मोक्ष यानी कि रुचि हो रही है कि मैं मैं भी जाऊं। कसौटी क्या है? तो ज्ञानीजन कहते हैं कि जिसके अंदर में ये एक भाव जगे कि मैं भी मुक्त हो जाऊं, वो भवी है। जिसके मन में ये भाव ही नहीं जगे कि मुझे मुक्त होना है, वो अभवी है। सिंपल भाषा में कसौटी। निश्चय में तो केवल ज्ञानी जानो, लेकिन गुरुजनों से बातचीत करते हुए चर्चा में हमने जो सुना है वो यही कि जिसके मन में रुचि पैदा हो और मन में भाव आए कि मुझे मुक्त होना है, तो समझ लो वो भवी जीव है। और जिसके मन में भाव ही ना आए, दूसरों को प्रवचन देगा पर खुद के अंदर भाव नहीं आएंगे। इसलिए तो कहा ना कि अभवी जीव इक्कीसवें देवलोक तक जा सकता है, नौ ग्रहक पावर कर सकता है, Acharya की पदवी ले सकता है। कितनी Acharya की पदवी किससे मिलती है? पुण्य से मिलती है। देवलोक किससे मिलता है? पुण्य से मिलता है। और वहां तक जाएगा लेकिन घूमता ही रहेगा, वापस संसार में घूमेगा, उसके आगे क्रॉस नहीं कर पाता। तभी तो कहा ना पंचम आर्य में इतने साधु, इतने उपाध्याय, इतने ये जाएंगे नरक में, क्यों बताए?
सब तरह के लोग हैं दुनिया में, यात्री सब बने हुए हैं सब। कौन कब हम पता नहीं इसके पहले कितनी बार जाकर क्या है। अब जाके हम किनारे की ओर बढ़ रहे हैं। अब किनारे पे आके ही सजगता रखनी है। गौतम को भगवान ने बार बार क्यों कहा समय होता है। एक समय के लिए अगर आपके मन में विचार आ गया तो आपकी सुख भेद तमस छाया तप द्योतस द्योतवंतश्च तथा इन चार गुण के अलावा पुद्गल में शब्द है, बंध है, सूक्ष्मता है, स्थूलता है, संस्थान है, भेद है, अंधकार है, छाया है, आतप धूप है, उद्योत शीतल प्रकाश वाले भी हैं। शब्द, बंध, सूक्ष्मता, स्थूलता, संस्थान, भेद, अंधकार, छाया, आतप यानी धूप, उद्योत यानी चंद्र का प्रकाश, ये दस अवस्थाएं पुद्गल की ही असाधारण अवस्था है। चार गुण विशेष रूप से बताए और ये भी असाधारण अवस्थाएं हैं जो अन्य में द्रव्यों में नहीं पाए जाते। इनमें से कुछ तो ऐसे हैं जो स्कंद और परमाणु दोनों से में मिलती है और कुछ केवल स्कंद की ही पर्याय है। अनेक बोलियां अक्षर रूप भाषात्मक शब्द हैं। पशु पक्षियों आदि की बोलियां में टे टे मे मे टू टू आदि के अनक्षर रूप भाषात्मक शब्द हैं। अभाषात्मक शब्द के उत्पन्न होने के दोनों निमित्त है, प्राणी और जड़ पदार्थ। जो केवल जड़ पदार्थों के आघात से बिना किसी उत्पन्न प्रयत्न के उत्पन्न होते हैं वे वैश्विक स्वाभाविक है, जैसे मेघ गर्जना, आकाश में बादल गरजते हैं। पत्थरों की टकराहट, जैसे पत्थरों में गिरने से आवाज आती है, पत्थरों की टकराहट से उत्पन्न शब्द। जो प्राणियों के प्रयत्न से पैदा होती है वह प्रयोग, जैसे बांसुरी, एक प्राणी लकड़ी की बांसुरी बजाता है तो उससे जो ध्वनि निकलती है। भेरी बजाता है, जैसे शंख को बजाते हैं, वीणा बजाते हैं, ताल बजाते हैं, ये सभी जो है प्राणी के द्वारा प्रयोग करके निकाले हुए शब्द। पहले झड़ झड़ में टकरा करके पैदा हो रहा है, पत्थर पत्थर की आवाज़, मेघ गर्जना आदि, और ये प्राणी के निमित्त। प्रायोगिक के भी चार भेद है। तत् चमड़े से मढ़कर ढोल नगारे आदि के शब्द, वितत सितार आदि के शब्द, घन घंटा आदि के शब्द, सुशिर बांसुरी शंख फूंक कर बजाए जाने वाले ये शब्द, ये सब शब्द के भेद है। पुद्गल की दूसरी पर्याय है बंध। बंधन होना भी पुद्गल में ही पाया जाता है। ये दो प्रकार के हैं, एक घटना बन जाती है। मनुष्य के प्रयत्न से होने वाले बंध प्रायोगिक है। ये थे वैश्विक, दूसरे है प्रायोगिक। इसके भी दो भेद है। अजीव का बंध, जैसे लकड़ी और लाख का बंध, लकड़ी का टुकड़े को लाख के साथ जोड़ दिया। जीव और अजीव का बंध, जीव और अजीव का बंध ये प्रायोगिक बंध है, हमको ये समझना है, बाकी सब तो बुद्धि की समझ के लिए नहीं। मुख्य समझना क्या है, जीव और अजीव का बंध कैसे होता है। आत्मा से कर्म और नो कर्म का बंध, नख और केश आदि का बंध, कर्म का तथा शरीर आदि नौ कर्म का जो बंधन होता है वह आत्मा के प्रयत्न से होता है, इसलिए प्रायोगिक बंध है। प्रायोगिक बंध आत्मा से कर्म और नो कर्म। कर्म कितने हैं और नौ कर्म कौन से हैं?
शब्द आता है शास्त्रों में नो कर्म। क्या बोले? रति अरति नहीं, नो कर्म वो नो कषाय है। नो कषाय और नो कर्म में अंतर है। नो कर्म तो आठ हो गए, नो कर्म में ये शरीर आदि, शरीर आदि जितना भी शरीर से जुड़ा हुआ संसार है ये नो कर्म में आती है। तो आत्मा के विभाव दशा में आत्मा जब स्वभाव में रहती तब तो कोई बंधन मानती नहीं, जीव द्रव्य अपने आप में अकेला स्वतंत्र है। लेकिन जब विभाव दशा में आत्मा इन पुद्गल के साथ जुड़ जाती है, कैसे जुड़ती है? भाव से जुड़ती है। किससे जुड़ती है? भाव से। कैसे जुड़ेंगे? ये गौतम जी मेरे श्रावक है, तो गौतम तो अपने आप में अलग व्यक्तित्व है, पर मैंने उसमें मेरेपन के साथ जोड़ दिया, तो अब मैं क्या हो गया उसके साथ? भाव से मैंने बंधन बांध लिया उस जीव के साथ में, उस जड़ के साथ में, उस पुद्गल के साथ। ऐसे हम अपने शरीर के साथ जुड़े हुए हैं। अब शरीर तो अपने आप में अलग अस्तित्व है, पुद्गल का पिंड है, माँ के घर में बना है, सब जानते हैं, समझते हैं, लेकिन हम, मैं आत्मा जो अंदर रह रहा है वो भाव से किससे जुड़ा हुआ है? इस शरीर आदि से जुड़ा है, तो ये नो कर्म है। और कार्मण शरीर आदि जो विभाव दशा में नए नए बंधन बांध रहे हैं या भूतकाल में बांधे, जिनके कारण ये सब मिले, है ना, वो है कर्म। तो कर्म और नो कर्म दोनों नख और केश, जैसे हमारे शरीर के ऊपर नख और केश आदि का जो बंध है, कर्म का तथा शरीर आदि नो कर्म का जो बंधन है वह आत्मा के प्रयत्न से है, इसलिए यह प्रायोगिक बंधन है। यही बंधन को तोड़ना है हमको, और कोई काम हमने कोई इस पुद्गल के ऊपर हथौड़े नहीं चलाना, इतने पुद्गल पड़े, सब अपनी अपनी जगह पड़े ही रहेंगे। कोई मोक्ष में जाने वाला केवल ज्ञानी किसी पुद्गल के साथ छेड़छाड़ नहीं करता। वो क्या करता? खाली भाव से जो पुद्गलों से बंधा हुआ है, भाव से मेरेपन का जो भाव है उससे मुक्त हो जाता है, यानी मोह से मुक्त हो जाता है। मेरेपन का भाव मोह है और मैं पुद्गल हूं, ये मिथ्यात्व है। तो दोनों से तोड़ना ही तो मोह कर्म को तोड़ना है, बाकी कुछ नहीं करना है। सारा जगत व्यवस्थित चल रहा है, चलता ही रहेगा, अनादिकाल से चल रहा है, अनादिकाल तक चलता रहेगा। हम अपने भ्रम से बंधे हुए हैं, प्रयोग करके हमने जीव और अजीव का बंध बांधा है, और उसमें कर्ता भोक्ता विभाव दशा में जीव ही है। पुद्गल तो कुछ करते नहीं, पुद्गल तो अपने स्वभाव से पड़े हैं। अभी इसमें से जीव निकल जाएगा तभी पुद्गल तो पड़े रहेंगे ना, सड़ेंगे गलेंगे, उसमें जो बदलाव आना है वो आएगा, उसका आप, आपका कोई वास्ता नहीं उसका। जीव निकलने के बाद इस पुद्गलों में क्या परिवर्तन होगा, क्या वास्ता। लेकिन जितना हमारा मेरेपन का भाव, ऐसे किसी भी पुद्गल से, शरीर आदि में क्या हो गया, स्वयं शरीर और शरीर से जुड़ा हुआ जिसका जिसका मेरेपन का भाव है वो सब नो कर्म है।
वो सब नौ कर्म है। ये आपको दिगंबर ग्रंथ पढ़ोगे समयसार आदि, तो वहां पे बार बार ये नौ कर्म शब्द आता है, बार बार वहां नौ कर्म शब्द आता है। हमारे यहाँ ज्यादा कर्म शब्द, कर्म की बात चलती है, लेकिन वहां पे नौ कर्म की चर्चा अनेक बार है। पुद्गल का तीसरी पर्याय में सौक्ष्य यानी सूक्ष्मता। सूक्ष्मता का अभिप्राय पतलेपन या लघुता से है। सूक्ष्मता का स्वभाव भी पुद्गलों में ही पाया जाता है। ये दो प्रकार का है, एक अंत्य या सबसे सूक्ष्म जैसे परमाणु, इसके आगे कोई भेद नहीं, परमाणु इज लास्ट पुद्गल का हिस्सा। और अधिक, जिससे अधिक सूक्ष्मता किसी में न मिल सकती है वह अंतिम सूक्ष्मता। दूसरा है आपेक्षिक सूक्ष्मता, किसी अपेक्षा से छोटा बड़ा, जैसे एक दूसरे की अपेक्षा से, जैसे बेल से सूक्ष्म आंवला है, बेल का फल, बेल का फल देखा आपने, और आंवला उससे छोटा है ना, आंवले से सूक्ष्म बेर है, और अपेक्षिक सूक्ष्मता असंख्यता है। पुद्गल की चौथी पर्याय है स्थौल्य यानी स्थूलता। आचार्य भगवान पधारे हैं, बाकी चर्चा यथा अभी कुछ समय में फिर करते हैं। पुरुषों की सदा काल जय हो, विजय हो महात्मा, जय हो, विजय हो।
तिखुदो आयाहीनं भयाहीनं करेमि वन्दामि नमसामि सत्कारेमि सम्मानेमि।
आयाहीनम पयाहीनम ये विषय दो मिनट पूरा, सूत्र जो बीच में चल रहा है उसको पूरा कर जाता।
गलं देव्याञ्चेयं भजवास्वामि।
तो आयाहीनम पयाहीनम करेमि वंदामि नमं सामि सकारेमि सम्मानेमि कल्याण मंगलम देव्यम चेयम।
तिखुदो आयाहीनं भयाहीनं करेमि वन्दामि नमसा सकारेमि सम्मानेमि कल्याण मङ्गलं देव्यं चेयं भजवास्वामि।
आचार्य भगवंत हमारे मध्य पधार चुके हैं। हमारे जो विषय चल रहा था सूक्ष्मता, यानी एक है अंतिम सूक्ष्मता है परमाणु का अंश, और दूसरा है सूक्ष्मता पुद्गल के एक दूसरे की अपेक्षा से, जैसे आम से छोटा दूसरा फल, उससे छोटा दूसरा फल, उससे छोटा कुछ और चीज, ऐसे अपेक्षा करते। पुद्गल की चौथी पर्याय स्थौल्य यानी स्थूलता। स्थूलता होना भी पुद्गलों की पर्याय है। अंतिम स्थूलता व आपेक्षिक स्थूलता, ये दो स्थूलता के दो भेद हैं। संपूर्ण लोक में व्याप्त अचित महास्कंद की स्थूलता अंतिम स्थूलता है। बेर से आंवला, आंवले से आम अधिक स्थूल है। बेर से बड़ा बड़ा आंवला है, आंवले से बड़ा आम है, अधिक स्थूल है। यह एक दूसरे की अपेक्षा करते हैं। पहले सूक्ष्मता की बात की, वैसे ही स्थूलता की बात। जैसे पूरा लोक है तो लोक एक स्कंद है पूरा का पूरा, लोक और अलोक की अपेक्षा से, तो वो सबसे बड़ा और बाकी ऐसे छोटे छोटे। पुद्गल की पांचवी पर्याय है संस्थान। संस्थान आकृति को कहा जाता है। विभिन्न आकृतियों का होना पुद्गल द्रव्यों में ही संभव है। इसके दो भेद है। नियत आकृति, जो आकृति निश्चित आकार की हो, जिसका कुछ नाम रखा जा सकता है, वह नियत आकृति है, जैसे घट आदि।
वस्तुओं की आकृति, घट की आकृति कंबुग्रीव आकृति कहलाती है। ऐसा, ऐसी आकृतियां इत्थ लक्षण नियताकार कहलाती है। ये पांच प्रकार की होती है, त्रिकोण, चौकोन, गोल, वर्तुल, आयताकार। अलग अलग आकार जो है शेप, उसको ये पुद्गल का ही रूप है, आकार सारा। अनियत आकृति, जो आकृति नियत न हो अर्थात इसका निश्चित आकार न हो और जिसका नाम न रखा जा सके, वह अनियत आकृति कहलाती है। जैसे मेघों की आकृति, उसका कोई आकार नहीं है मेघ का, खाली दूर से हम देख रहे हैं। ऐसे मेघों बादलों में अनेक प्रकार के आकार बनते बिगड़ते रहते हैं, वे अनित्य लक्षण वाले होते हैं। अनित्य अनित्यम लक्षणम आकृति कहे जाते हैं। पुद्गल की छठी पर्याय भेद। भेद का अर्थ है विश्लेषण अथवा पृथक्करण। मिले हुए एक स्कंद को निमित्त वशात टुकड़े होना भेद है। ये पांच प्रकार के देखने में आते हैं। औत्कारिक आरा से लकड़ी को चीरने पर निकला हुआ बुर्दा, आरा चीरते तो उसमें लकड़ी का बुरादा निकलता है बारीक बारीक। चूरन गेहूं का आटा, खंड गट गड़ा फूटने पर उसके छोटे छोटे टुकड़े होना, प्रतर मेघ गटल की भांति बिखर जाना, अभ्रक की तरह परते निकलना, अणुचटन तप्त गर्म लोहे पर गन मारने से जो फुलिंगे निकलती है ये अणुचटन, अथवा आम या संतरा या ईख को छील कर उसके छिलके अलग कर देना ये अणुचटन है। ये समस्त भेद यानी टुकड़ों के प्रकार है। इन भेदों के अतिरिक्त और भी उदाहरण यथायोग्य हो सकते हैं, लेकिन व्यवहार में पांच तरह के भेद दिखते हैं। इनके अतिरिक्त जो भेद होंगे वे सब <coughs> इन्हीं पांच में ही परिगणित किए जा सकते हैं। पुद्गल की सातवीं पर्याय है तम यानी अंधकार। अंधकार का नाम है जिसमें प्रसार में देखने की शक्ति रुक जाती है, यानी आप जिसके अंधेरा फैल गया तो आपको देखने की जो शक्ति है वो रुक जाती है, वह तम या अंधकार है। प्रकाश से विपरीत यह पर्याय है। श्याम वर्ण वाले पुद्गल परिणाम जो दृष्टि में प्रतिबंधित करते हैं वे तम कहलाते हैं। पुद्गल की आठवीं पर्याय छाया। शरीर आदि के निमित्त से जो प्रकाश का निरोध हो जाता है वह छाया है। किसी भी वस्तु में अन्य वस्तु की आकृति का अंकन हो जाना छाया है। छाया के दो भेद है, प्रकाश आवरण रूप, प्रतिबिंब रूप। जिस वस्तु की छाया हो उसका रूप रंग ज्यों का त्यों उसमें आ जाए, जैसे दर्पण में मुख का रूप, दर्पण में मुख का रूप, रंग आदि ज्यों का त्यों आ जाता है। रमा, नक्षत्र, जुगनू आदि का जो शीतल प्रकाश है ये उद्योत है। ये इसके विभिन्न भेद हैं, पुद्गल के अन्य असाधारण गुण हैं। अणव स्कंदाश्च, पुद्गल परमाणु रूप है और स्कंद रूप है। ये पुद्गल कैसे हैं? तो वह दो रूप में है, एक परमाणु रूप में और स्कंद रूप में। अनेक परमाणुओं का जो पिंड है वो स्कंद है और एक एक जो परमाणु है वो अपने आप में, तो अणव स्कंदाश्च, पुद्गल परमाणु रूप में स्कंद रूप में है। पुद्गल के दो रूप है, अणु और स्कंद। जिसका दूसरा भाग नहीं हो सकता है उस एक प्रदेशी पुद्गल द्रव्य को अणु या परमाणु कहते हैं। वो स्थूल हो या स्कंद या।
यद्यपि ऐसे भी स्कंद है जो दिखाई नहीं देते, फिर भी वे स्कंद है, क्योंकि दो या दो से अधिक परमाणुओं के मेल से जो पुद्गल बनता है वह स्कंद है। स्कंद का साधारण अर्थ अनेक परमाणु पिंड होता है। स्कंद तीन प्रकार के मिलते हैं, संख्यात, असंख्यात और अनंत प्रदेश वाले। स्कंद में देश प्रदेश होते हैं, पुद्गल अनेक तरह के होते हैं, किंतु अणु और स्कंद में उन सभी का अंतर्भाव हो जाता है। स्कंदों में अनेक रस, अनेक रूप आदि पाए जाते हैं। इस प्रकार अणु, पुद्गल, अविभाजी सूक्ष्मतम अंश है और स्कंद इन्हीं संख्यात असंख्यात अणुओं का संबंधित रूप है। बाकी की चर्चा यथा समय।